हलो यू ओल माई लवली बड़ीज आ वेरी वार्म वेलकम तु यू ओल जो घूमना फिरना सबसे जादा पसंद करते हैं उन्हें दुनिया में कभी भी कहीं पर भी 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 भेज दिया जाए और डे आर रेडी टू ट्रावल येस तो अगर आप ट्रावल फीक है और अगर के लिए this chapter is only for you to make you aware about the things which are going on जो सारी चीज़े atmospheric changes लेके आ रही है जो सारे हम लोग देख रहे हैं आजकल depletions and all वो क्यों हो रहा है कैसे हो रहा है उसके impact क्या है ये सारी चीज़े हम देखेंगे in this chapter I am your English educator Pooja Sharma and the chapter is from your book in English की विस्टास book से है और इसका नाम है journey to the end of the earth you know when I first encountered this thing जब मैंने पहली बार ये रीड किया था journey to the end of the earth तो मैंने कहा कि ये तो chapter ऐसा लग रहा है जहां मुझे meaning लग रहा है कि अब अर्थ का अंत होने वाला है right then when I read this chapter then I get to know कि ये तो अर्थ के end point की बात कर रहा है so देखो जब topic का नाम भी दिया जाता है when there is some topic or some name of the chapter is put there तो वहां पे भी कितने सारे हम अपने सारी सोच लगाते हैं we think about that कि क्या क्या हो सकता है तो यहां पे दो meanings लगते हैं दोनों ही मुझे लगता है properly बिल्कुल सही बताये गए हैं they are used correctly that it can be the end of the earth because we are human beings we are taking that way only हम वहीं पे जाना चाहते हैं जहां पे हम खुद ही इस journey को अंत कर देंगे and the earth will be like that you know very well and the second one is the earth journey to the end okay end मतलब the south pole not pole ऐसे सब सुना है न अपने तो earth का जो end part है वहां पे लेके जाएंगे देखो अगर you are like move rover आप इंडिया में घूमते हैं करते हैं तो हम इंडिया की सारे directions में जाकर के move करना वहां जाकर के enjoy करना बहुत पसंद करते हैं because वहां ने ने नेच्रल है से निक व्यूज है और यहां पर जो हमारी author है वह हमें लेके जाएंगी glaciers की तरफ island की तरफ वाई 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 बिकास उनका एक पूरा का पूरा जैसे हमारे researches होते हैं हमारे को लेके जाया जाता है बाहर expenditure के लिए उसी तरीके से यह भी यहां पर आएं हैं और यह है पार्ट एंटार्टिका का जहां पर इनको स्कूल की तरफ से किसकी तरफ से स्कूल की तरफ से लेके जाया जाता है इसकूल आपको जो अपकमिंग जनरेशन है उसको इस लाहिक बनाना उनको इसके लिए सोच लिए डिवलप करना और तो अवे मेक दम अवेर तट हाओ यू चेंज दे पॉलिस हाओ जो शी नहीं है फाइंड आओ करेक्ट जो हती इंफरमेशन वही मैं हमेशा ले आती हूँ दोशी जानते हैं इनके बारे में तिशानी दोशी शी वस बॉन और 9 डिसेंबर 1975 इन चैनने यह क्या है शी इंडियन पोईट आज जॉनलिस आज डानसर इन 2006 यह यहां पर इंपॉर्टेंट आता है शी वान द फॉर्वर्ट प्राइज किसके लिए उनकी डेब्यू नहीं नहीं जान सकते क्या तो इस इस दिए पोईट्री बुक अग आग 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 देडूर तो यह तुछानी दोशी है यह इनका अच्छी ऑट बायग्रफिकल फॉर्म और राइटिंग है जो यहां पर इन्हों ने लिखा है वह उन्होंने यहां जिया है वह वहा क्वा अच्छेमे गई थी और उन्होंने पूरा description से करिएगा नहीं किया है तो जरूर से करना है कमेंट्स में बताना है आपको यह चाप्टर कैसा लगता है मेरा पढ़ाने का तरीका कैसे लगता है what you want in upcoming classes and definitely share with everyone क्योंकि यह one-shot exam से पहले बहुत काम आने वाला है okay so let's get started यहाँ पर अगर मैं characters की बात करती हूँ तो mainly एक दो ही character है बट हम तशाली दोशी को ही center of the story को रखते हुए आगे बढ़ेंगे this chapter is all about expedition as I told you कि इनको लेके जाया जा रहा है कहां पर एक research paper है इनका उसके through इने बाहर लेके जाएगे so here is journey to the end of the earth and it is about the author traveling to Antarctica देखो हम लोग क्या देखते हैं हमने बहुत सारी ऐसी movies देखते हैं जिसमें हमें या vlogs देख लो भाई movies ना को तो तुम vlogs को आजकल जाला तर vlogs वही चलते हैं जहां पर कोई नहीं जगे पर आपको to travel कर रहा है वह travelling कि आपको बहुत अच्छे चीछी सी अफ एतज को बिलीफ इक टो यह को अपने भी रहा है जैसे आप उससे विज्युलाईज कर सके तक आते हैं, I would definitely say, कि यहां भी मस्मराइज होंगे, but definitely you will be like more aware about what to do and what not to do, you will be more energetic and having consigns कि हमें क्या करना चाहिए और कैसे ही इस environment को सेव कर सकते है, because you know very well कि हमने human beings, as human beings we are not at all, we don't concern about the things which naturally occurs, और हम सारी चीजों को खतम करने में ही लगे रहते हैं, so this is moreover, giving you a knowledge कि आपको aware रहना है, okay, let's get started, so it is about the traveling to Antarctica, सबसे पहले ये Antarctica वाला पार्ट याद रखना, जो southernmost part है, किसका, the southernmost part of the earth, तो Antarctica क्या है, southernmost past है, when the author travels to Antarctica with the high school students, so ये कभ इन ले जाया गया, when she was in her high school, तब उनको वहां से school की तरफ से लेके गये थे, on board on a Russian vessel, और उस Russian vessel का नाम is really very important for you, तो मैंने हर एक लाइन आपके लिए जहां से question आ सकता है, वैसे ही लिखी हुई है, यहाँ पे, आपको हर एक लाइन में आपको एक question आता हुआ, दिखेगा, चाहे वो MCQ form में हो, चाहे वो detailed में भी हो सकता है, आपको सब अच्छे समझ में आएगा, आपको सब अच्छे समझ में आएगा, आपको सब्सक्राइब कर रहा है, जो कि लीड कर रहा है, more of a jeff green is the one who takes interest in taking students on the educational trips okay through this helps them discover the end of the earth and what he wanted to do he wanted the students to discover the end of the earth and in both the ways just a man app ko pahle बताया दोनों तरीके से एक तो हम बात कर सकते है physically अगर earth के end में जाना और दूसरा कैसे human beings जो है वो earth को end की तरफ लेके जा रहे हैं now we are talking here about some Antarctica parts Antarctica का simple ecosystem है बहुत a simple ecosystem है वहाँ पे क्योंकि वहाँ पे जालता लोग रहते ही नहीं है they can't survive because वहाँ पे सब ही सब बर्फ है everything there is only only what like a बर्फ ही बर्फ है आईस ही आईस है वहाँ पे तो जालता लोग वहाँ रहते नहीं है but even people they don't live there still the impacts of human activities can be seen there वहाँ पे देखी जा सकती है चाहे वहाँ पे लोग नहीं रहते हैं लेकिन कहीं और के जो impacts and because of that globally सारा occur हो जाता है सारी problems होती है and that's why Antarctica पे भी impact देखने को मिलता है okay it lacks biodiversity यहाँ पे biodiversity नहीं है and hence Antarctica is the perfect place to study how little changes in the environment can have bigger consequences तो Antarctica जो है यह जागर के पढ़ना वहाँ पर जाकर research करना find out करना कि कैसे एक छोटा सा change लाने की वज़े से भी पूरी चीज़ों में उसके results में कितना changes आ सकता है okay so this chapter this chapter if I would say this chapter is divided into three parts कितरे parts में divided है यह chapter three parts में divided है okay so आपको हर एक चीज़ को बहुत अराम से समझना है कि three parts में कैसे कैसे क्या लुक्षीजें बताया गया है की history कि बारे में जैसे एक बढ़ बताया गया है आपको like history के बारे में ओकी history के बारे में बताया गया है the second one is about this place only और उसमें बताया है walk on the ocean the last one is walk on the walk on the ocean okay and the next one second one is human impact क्या है human impact कि history पाढ़ेंगे पहले हम फिर पता चलेगा कि human का impact कैसे रहा है यानि कि human की जो activities है उसकी वज़े से क्या-क्या देख सकने को मिलता है वहां पर कितनी सारी चीज़ों में changes आये हैं and then we can say they walk on the ocean why they walked on the ocean it's very cute and little one okay so यह सारी चीज़े आज हम इस class में discuss करेंगे then let me tell you once more कि if you still haven't to share this session please share this session ताकि सबको ही मज़ा आजाए okay now manager से आपको बताया यहां पे प्रोग्राम चल रहा है and the name of the program is student on eyes okay यह याद रखना program का नेम program name very important for you program name जिसमें तशानी दोशी with all the other students यहां पे आई है and head कौन है जिफ ग्रीन है और क्या है एक research है basically it is what about a research और जहां पे वो इंटार्टिका में गई है and that name is student sorry study students on ice okay students on ice यह नाम भी आपको याद रखना है all the important things I will let you know जैसे जैसे आती जाहेगी वो सारी चीज़े में आपके साथ ने करती जाओंगे so here it is let's get started with part of history okay part of history की बात करने से पहले let me tell you कि जो यह रशियन ट्रिपनों ने स्टार्ट किया यह जो रशियन ट्रिपनों ने स्टार्ट किया था इस रशियन ट्रिप को स्टार्ट करने में उन्हें hundred of hours कितने हां गंटे लगे सौ घंटे अराउंड लगे और यह सौ घंटे कैसे कभी उन्होंने like on road कभी by plane कभी उन्होंने like ship के थू तो इस तरीके से अलग-अलग mode of transportation के थू hundred hours की जाने करने के बाद में देब वेंट to the place और वो कौन सी जगह है antarctica है okay now part of history the author talks about godwana land okay अगर आपको godwana land के बारे में नहीं पता है वो दो पार्ट में डिवाइड हो गए इस तरीके से डिवाइड हो गए कि yes if we want to join them तो अभी वो जिग्सौ की तरह वापस से join हो सकते हैं so firstly it was only जो अर्थ है वो पूरा पेंजिया से था and then यह डिवाइड हुआ दो लैंड मैं जैसे के कहते हैं अंगारा लैंज और गोडवाना लैंज ओके और बीच में जो एक सी आगई जिसे टेथे सागर की सी कहा जाता है इन इंग्लिश भी से टेथे से सी ओके यह इन दोनों के बीच में जो आया है वो that was is a liquidy part drop टेथे सागर के नाम से जानते हैं and this is the Godwana land जहां इंडिया में भी आपको ये वाला Godwana land का काफी सारा पार्ट दिखाई देने को मिलता है okay so we are we are talking about Godwana land when we talk about this thing we get to know that a giant amalgamated southern supercontinent that existed 650 million where 650 million years ago the very important point a Godwana land to exist karta ta yes 650 million years ago say a point you happy again let me mark this very important for you I mean it was centered roughly around present day antarantica ये कहां है हमारे पास में Godwana का नाम क्यों आया अगर क्वेशन आता है आपके पास में Godwana का ये इंटार्टिका अगर पूछा जाए that 650 million years ago की बात की जाए तो इंटार्टिका किसका पार्टा तो Godwana का पार्टा ये आपको याद रखना that's why I have showed you this picture now this journey to Antarctica was an attempt to understand the formation of countries कैसे formation हुआ countries का and find out about our origins और हमारा origin because history if we are talking about to definitely हमारा origin उद्गम कैसे हुआ है कैसे countries develop हुई ये सारी बाते जानने किसे ही related होता है इंडिया है पुष्ट नो देखो या गया नौट वर्ट इंटु एशिया टू फॉर्म दी हिमालिया जब यह जब दो पार्ट में डिवा था तब जब डिवाइड हो तो किस ताइफ में चला गया इंडिया इंडिया चला गय basically if you want कि यहां पर आपको बहुत अच्छी से story मिलेगी जहां पर खाने पीने के बारे में और उनके adventures के बारे में पता चलेगा yeah definitely we will get to know adventures adventures तो हैं इनके यहां पर but moreover we will get to know the knowledge और जो factual बाते हैं वो सारी factual बाते हैं यहां पर चलने वाली है now अब अगर हम बात करते हैं South America के बा के बारे में मैंने आपको बताया की गोडवाना लैंड जो है वो प्रायर टू हूमन रेस तब से है ओकी तब से गोडवाना लैंड है now South America had drifted South America किस तरफ चला गया North America to form the Drake Passage which created a cold circular current to keep Antarctica freezed at the bottom of the world so यहां पर आपको पता चला why मैंने बताया है history का part कैसे बना so it was Pangea Pangea से फिर बात में अंगारा और गोडवाना फिर गोडवाना की भी अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया तो हमालियास की तरफ हो गया and if we talk about South America and North America so उनकी वज़े से यहां पर क्या चुका है वो at the bottom of the world. Pending two weeks in Antarctica was overall a chilling prospect for her. अब वहां पे spend करना है उसको कितना क्या spend करना है spending two weeks दो हफते वहां रहना जहां पे सिर्फ और सिर्फ बर्फ and you find nothing. वहां पे आपको उसके अलावा कुछ भी नहीं मिलेगा तो क्या आप सोचके ही परेशान हो जाओगे वहां जब अ जो height होती है वहां पे उस height को भी हम लोग नहीं कर पाते हैं उसके साथ में नहीं कर पाते हैं और क्या होती है कि लोग आदे से जादा लोग फेंट होना और इस तरीके से शुरू हो जाते हैं so यहां पे she had to spend not only she the whole troop जिसके साथ में students भी थे तो वहां पे 2 weeks के लिए spend करने थ को free baki 90% ice and has no human markers like trees or billboards throughout the continent और वहां पे आपको पूरी जगे कुछ नहीं मिलेगा वालब ऐसा आपको human impact नहीं देखेगा कि यहां पे इंसान रहते हैं कोई billboards नहीं लगे मैं कोई trees वगरे भी नहीं है वहां पे nothing you can find it out so this is the place and look at the picture this picture clearly identifies and tell us कि कैसे 90% जो है only ice was there okay moving ahead तो हमने history जान ली history में हमने इंडिया जाना history में अमरिका जाना and how Antarctica formed यह जान लिया हमने यह पूरा पूरा आपके लिए very much important था क्योंकि part of the history से question आता है now human impact की तरफ चलेंगे human impact कैसे है इंटार्टिका जहां पे अगर आप देखते हो biodiversity नहीं है वहां पे humans रह रही है तो all in all if we are not living there but still हमारी वजह से वहां पे भी गड़बड़े हो रही है we are spoiling that area so the author says that humans have been on this place for only 12,000 years and have managed to create a walk with their ambitious dreams of development तो यहां पे बताया है कि हमना हम क्या करते हैं बहुत ambitious हो चुके human beings जो है human race की बात की गई है human race क्या हो गई है बहुत ज्यादा ambitious हो चुकी है and we want to fulfill all our needs और उसकी वजह से यहां पे हाव अच्छा गया limitless burning of the fossil fuels yes I want to tell you about two three two three things देखो जब हम यहां पर बात करते है human impact की तो एक बात आएगी आपके fossil fuels के बारे में fossil fuels which are really very important to know कि कैसे fossil fuels का दिक्कत आया है and the second we I can say जो rapid increase हुआ है human population में the rapid increase in human population is it might be written तो मैं आपको लिख देती हूँ यहां पर rapid increase in rapid increase in human population उसकी वजह से हमारा fuel जो fossil fuels consumption है वो भी बढ़ गया है तो rapid increase in human population यह भी human impact डालता है बहुत बड़ा human impact डालता है यह okay now to fossil fuels has increased the levels of carbon dioxide यहां पर important बात आचुका है आपके लिए क्या है important यहां पर कि limitless burning की जा रही है हमारी तरफ से और हम लोग क्या बन करें fossil fuels बन करना है चाहिए हम खाना बनाने के लिए बात करते हैं चाहिए हम इदर सुदर transportation की बात करते हैं एनी mode of transportation तो हम लोग यूज करते हैं like fossil fuels का use होता है ठीक है वहां उसकी वज़े से carbon dioxide जो है उसका level increase हो रहा है in the atmosphere and climate change is an important part of the environment debate and Antarctica is a crucial part of it because it holds half million year old carbon records in its layer of ice मतलब आप सोच सकते हो कि उसकी ice में अभी भी carbon records पाए जाते हैं it is around half million years old कितना half million years old के जो carbon के हम बोल सकते है particles है they can be found there in the layers of ice so यह यहां पर human impact का इतना बड़ा चीज यहां पर हमारे साथ में share किया गया है कि मैं आपको आकर कि सीधा सीधा story की form में समझा दू बड़ अक्चुल questions don't come from that तो फिर आपके लिए मज़ेदार नहीं होगा you can find anywhere कि आपको यह chapter जो है वो story form में समझा दिया गया story form में समझाने से आपके questions crack नहीं होंगे और questions crack कैसे होंगे इस तरीके से जो important points है वो सारे मैं आपको समझा दू कुछ कुछ जो चीजे होती जो geographical होती है कुछ history part वाला होता है तो हमारे इस श्लॉक या with students on ice यह रहा student on ice job जो थे उन्होंने offer किया था future policy makers जो हम क्या सकते next generation है जो life changing experience ले रहे थे वहां पर at an age when they were ready to absorb learn and act तो वहां पर लाने की पीछे वाजय क्या थी उन्होंने सीधा-सीधा बोला that मैं यहां पर celebrities को ले आता like job green केते हैं कि मैं यहां पर celebrities को ले आता at this place तो यह इतना नहीं होता because they are very much busy in their life first thing and they didn't have any concern they didn't have any concern for these things उनको कोई concern नहीं है celebrities को उन्होंने अपनी life में इतना कुछ कर लिया है कि वह इस बारे में आर्थ के बारे में जादा-जादा सोचेंगे कुछ policies बनाएंगे and they will bring the changes और इसी वाज़े से उन्होंने students को यहां पर लाने का सोचा था okay now moving ahead so they are future makers and plan doing the reason why the program was so successful was that being near the south pole always affected people in some way यह जो है यह क्यों successful why it was successful जो यह इनका research program था यह इतना successful क्यों हुआ student on ice just because क्योंकि यह south pole के नियर था इस वज़े से यहां पर इनके लिए जाना affected हो गया he's the simple ecosystem and lack of biodiversity in Antarctica make it easy for us to study how minor changes in environment can have bigger repercussions repercussions means results okay results की बारे में मतलब उनका outcome की बारे में बताया गया है so जो simple ecosystem है और यहां पर lack of biodiversity where we are talking about Antarctica की ही बात कर रहे है यह बहुत था further depletion of the ozone layer could disturb the activities of phytoplankton आपको पता है phytoplankton it is a kind of a हम बात कर सकते हैं मतलब हम क्या कहते हैं जैसे aquatic region के अंदर पाए जाने वाले जो plants होते हैं वो है यहां पर phytoplankton अब phytoplankton को भी क्या चाहिए होती है जैसे photosynthesis के through sun की चाहिए रेस चाहिए होती है और then he only then क्या कर सकते है वो अपना food बना सकते है अब यह जब पूरी life cycle है sorry food cycle की बात कर रही हुँ में यहां पर यह जो पूरी food cycle है इसको भी रखना very important it is for you अब मैं आपको बताती हूँ phytoplankton जो है वो किस तरीके से हम उसको changes में खराब कर देते हैं when we talk about microscopic phytoplankton तो यह plants के जैसा ही खाना बनाता है ओके और provide किसको करता है southern यहां पर लिख देती हूँ ओके provide food provide food to southern ocean southern ocean part को क्या करता है provide करता है food southern ocean part okay so हमने बात करनी है phytoplankton जैसे कि plants खाना बनाता है वैसे यही भी sunlights जो होते है उससे करते हुए खाना बनाता है बट जब sunlight नहीं पहुंचती है या किसी वज़े से जैसे depletion of ozone layer इसकी वज़े से यह सारी चीसे खराब हो जाएंगी तो what it will directly impact it will directly impact the southern southern ocean part और क्यूंकि यह यहां पर food को provide करता है तो एक बार food cycle में अगर changes आगा है अगर आपने एक जगे कहीं पे भी food cycle में से एक पार्ट को भी रिमूव कर दिया तो फूट साइकल पूरी नहीं हो पाती है विच के इंटर्न अफेक्ट अफेक्टिंग ग्लोबल कार्बन साइकल को एफेक्ट कर देता है simple सी चीज जो हम लोग use कर रहे है और हमारी वज़े से depletion हो रहा है ozone layer में और उसकी वज़े से even in Antarctica as well हम सिर्फ अपने आसपास में ही देख पाते हैं कि हमने जैसे लिटर किया हमने कुछ चीजे फेक दी है वहाँ पे मदुमक्यां वगर आने लग जाते हैं यह सारी चीज़ से जहां पे Antarctica region है जहां बाइवर्ट डैवस्टी भी नहीं है और वो एक्दम सिंपल एको सिस्टम पे लिव रह रहा है वहां पे भी वहां और जहां पे human beings नहीं सर्वाइब कर तकते हैं वहां तक भी हमारे impacts पड़ रहे है इट इस अल बाट human impact the next one is walk on ocean actually kia hota because of some reason walk on ocean ocean pichalna so what happened that when they further move a good birthday to because of some reason unka uh joship hota hai wo aage nahi japa raha hota kuchu due to some lack of technicalities or some is wajah se unka ship joe aage nahi paunch pata to you look decide karte hai hum log ship sa utar jata kuna hum ocean pe chal karke aage barte and this is all about that the while the author had a number of epiphanies during her antarctic experience the best one was when they were asked to walk on the ocean saari cheeze jabu nana ki jabu is expedition pe ti jabu is kithru ba gain thi toh in honne baut saari cheeze enjoy ki lekin sa the best agar poochha jae toh best kon sa tha walk on ocean tha before going the participants of the program were asked to climb down the gang plank and walk on the ocean jitne kitne member si yaad rakhna hai maine na yaha pe deliberately likha hai all 52 members that's why aapko yaad rakhna kitne member se 52 members were there spread out on the ocean one meter thick ice pack sub 52 members joe hai woh ek meter thick ice pack the ice pack matlab ki us the us ki layer ke baare me baat kiya jara hai wahaan tak sab sare sare students fell chukke thai and cribita seals were stretching and sunning themselves on ice flows wahaan ki joe seal hai uska naam hai very important it is which is found only there in antarctica to ye joe seal hai uska naam hai krabitar seal toh wahaan pe jabu ye sari human activities honne laggi and they started walk on ocean tab joe seals hai woh bhi stretch out honne laggi woh unhaha ne seals ko dekha unhaha ne dekha unki activities kaisi hoti hai joe seals hai woh kaisi survive karti hai jub aba ik aum bol sakti white layer hai this is what it is a ocean abba haa pe kya hooghi white layer hi dikhayi bhaar fi leekin under that we aquatic joe haa hum baat kare sakte animals hai plans hai toh uh wo sari cheize bhi vah haan pe unhaha ne dekhi and dewa mesmerized after seeing that just like stray dogs do under the shade of a bunyan tree aur unhonne isko kiske saat mein example diya hai very important part comes yeah qiki question hai sata hai that stray dogs क्यों बताया गय थे वह वै वैं वैं वेन विन वी अपर इंटर्टिका अंटर्टिका में तो आसे सारी चीज़ नहीं थी things about the beauty of the place and wishes that it should remain the same as any change here will have an impact on the entire human life or do successful rahe ham baat karte hai job green was successful right because all the students and even from that agar ham ish the shani doshi ki baat karte tushani ko actually a realize ho gaya kya realize what dekho that she started thinking about the beauty of the place ki kitni beautiful jaghe hai ye or wish kya ki ye jeshi hai vaisi hi rahe isme ko changes nahi hai due to the impact on the entire human life ki iske oopar koi bhi changes nahi ane chahiye she started and she thought about that ki aysi sari cheeze joh human kar rahe hai ar humans ki wajahe se yaha pe bhi e sari cheeze dekne ko milti little little bit of things can change everything here to wo sari cheeze in ko mind mein a gay and they were aware more more awakened and enlightened about all these things and unko samaj mein a gaya ki kaise unhain earth ko bachana hai and this expedition was this was the successful one ye keh sakte hai so yeh poora mein na aapko bata diya hai chapter ka jist yaha pe share kar diya hai yaha pe and humne jaan liya hai ki walk on the ocean mein jab unki ship struck ho gai to is wajay se ship struck ho ne ki wajay se unko aage le ke gai te on and they had a walk aur mainly hum kaise planet ko harm karte hai us sari ki chizho ke baare mein bata ya gaya hai iske under right so what I feel is what I feel is like you are sitting might be you are sitting in your room or library or your anywhere but you are living in a room okay you are in enclosed aap ek room mein hai that's why it is really important for students and for every human being ki woh draw karke actually dekhe ki kya hai bhoat sarhi baathe lumbi lumbi baathe jo hai woh kya hi ja sakti hai bhoat sarap interviews dek sakti hai ab malab hum ek room me rehke sif sun sakti hai joh hum sympathy ya empathy ki baat karte woh taptak nahi aasakti ham taptak aware nahi ho sakti jab tak ham us jagay pe chakar ke khud usse nahi dek sakte hai okay on that note I have example as well that in India hum log dekh rahe hai utrakhand ka jo jagay hai utrakhand mein kiti sari disasters ho raya hai why all these happening because of human right impact only human impact ki wajay se hi ho raya hai we have seen many movies on that as well aur hum jate bhi rate hai aaj kal to like hum log reels pe videos pe bhi bhout sarhi cheeze dekhte hai ki kaise ye all of a sudden itne salo ki mahinat ka bnaya hua ghar eek second me like within some few seconds woh pura destroy ho jata hai aur papani hi papani hai like agar ham bat kare gujarat ki bhi nowadays gujarat me itni zada heavy downpour ho raha hithna heavy downpour ho raha that all are stuck in their houses only and they can't move out as well to mahi baat safi bata na chare yun ki aap luk bhi thode se aware ho e koi bhi cheez agar ap kar rahe hai usse pehle awareness raha hai apne andar that whatever you are doing it will give an impact on nature on earth so before moving ahead uh you just have a pledge to yourself ki dekho hum awareness ke saath me zindagi jihenge because on this note jase ki joff green chate te ki unke jo students hai woh ye sari cheezo ko samjhe because they are the policy maker on this note i also want this ki aap meri sari students and you are going to be the policy makers you are you are the future you are planning uh going to plan the next generation to aap ko ye sari cheezo ka bohut dhyan rakte huye sari cheezo ko karna hai okay so on this note i have completed this chapter there is a glossary part which is really very important bohut important there are so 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 many new words so here i have glossary be add kya hai aap hi logo ke liye taa ki aap un sari new words ko dekho ke aap confused nahi ho okay so vessel is a large ship uh here i have to tell you that academic sokaraskia ki baat karte hai toh ye kya tha russian vessel isi ki baat kare le agar haam ye ship ka naam tha uh eco spheres ki baat karte hai agar haam toh the part of the universe habitable by living organism horizon ki baat karte toh horizon kya hai the line where earth surface and sky appears to meet horizon jis se hindi mein hum kya kekta hai shitich kekta hai jaha pae aisa lagta hai ki earth aur jose kai hai wo meet kar rahe hai profound means hota very intense immense immensity matlab extremely large size isolation separations ki baat ki tati hai amalgamated ya haan pe bhi aya tha amalgamated ka matlab hata combine karna jodna super continents ki baat kare all the continents when they were near to each other super continents kab jabu a pension wali baat karte chabu paas mein paas mein thi goldwana land ke baareme man aapko bataya a southern super continent consisting of india south america antartica and africa hosting matlab containing host con kar rahata manlab wahan pe kitne saray log te toh they were hosting 52 members toh as tarikai se yad rakhye flora and fona matlab kiya hota animals and flowers ki baareme jab bali baat ki jauti planet and animal life ki baareme thrive means to grow and develop grass means to understand mind blogging means overwhelming it was mind blogging hum bolteh baat zahadha aaj kal use kiya jata hai mind blogging ka matlab kya hota hai then microscopic means very small markers means sign measures means a small mosquito mirsh ka matlab small mosquito hai debates matlab discussion gangplank ka ya haan pe bhi zikra huwa tha it means a board that is used to walk between a ship and a shore kyunki unhain ocean pe jana tha toh there was a gangplank jisko use karke wo ship se kaha onthrete shore pe gaita ocean biodiversity very easy variety of living things and sunning means enjoying the sunlight conceal seals were sunning ayat aline so they were actually enjoying the sunlight okay so now i have this part and this part says are you all ready to go itna detail may one shot up ko kahi nahi milega i know that shayad ho sakta hai ki time ko extend kar gaya ho leki ni important hai chapter harik line hapa important ho jati hai if you want if you just miss one fact toh aapka question a jata hai toh aap parishraan ho jauge so that's why okay let's start with the questions are you all ready yes you all are ready what was gondwana you have to directly answer me a b c d with the answer as well a b c d k sat mein answer likhenge ek snow animal ka naam ek giant glacier hai giant animal hai ya ancient supercontinent hai so here the correct answer is d that godwana was a supercontinent now what's the name of the program author is working with your author hai author who is author first of all author is dashani dashani jiske work kar rahi thi this program pe uska kya naam tha a worldwide fund b the etartic and uh southern ocean uh collation c madrid protocol ya d student on ice very well done i hope that you know very well answer and must have given the answer in the comment section so here it is d student on ocean now i have some uh question answers jis mein aapke ah detail two marks ka a saktah hai four marks ka question a saktah the short and long all the questions i have for you be prepared kyunki ye questions important hai for your exam perspective ye p y q's mein bhi a chukye hai so yaha pe aapko yaad rakhna hai the answer for the narrator spending two weeks in antartica is a challenge not only for the body but also for the mind yaha pe why it is only not only physically but mentally it is um very problematic kaisa ye teasee joh hai woh challenge create karti hai so for the narrator spending two weeks in antartica possess not only physical but also mental challenges abhi poora poora hum ne kya kiya hai we have taken this line from the question why it is important because ap apna answer akchhe se present nahi karte ho you write on only few words so ap ko poora answers nahi milne wale always examiner dekhte hai that how you present your answer she he knows or she knows examiner knows very well ki aapko answer ata hi ho ga definitely taba ap likh rahe hai asa kuch but presenting is more important if two marks a question hai to one mark agar likha a jata hai to that is okay but two marks was a two marks lana bhi bhot important hai to aapka answer aapko impactful rukhna the extreme and isolated environment of antartica pushes the limits of the narrator's body with freezing temperature and harsh winds and difficult train toh yaha phe hum ne physical ke sath sath mein mental joh sari dhikkatte zhamna karna pardta hai woh sari chizai yaha phe likhli hai ki ki kaise freezing temperature hai joh harsh winds chalati hai yaha phe or difficult hota hai train however the vast emptiness lekin phir bhi yaha phe kya bhot khali khali empty hai poora and desolations of desolation of the landscape also take a toll on the mind kyunki apko waha phe koji aur dhikhai nahi dekha a toll on a mind matlab bhot acha phrase joh use kiya jata hai you also write these type of phrases if you love to bhot umpachha hai ap apne answers mein add ki je evoking feelings of insignificance and introspection he kya karte he feelings evoke karte hai ki bhot insignificant hai bhot unimportant wali chizai hai aur introspection ke baare mein the absence of familiar human activity like hum jasee dekhti hai aspas mein koji no koji chiz human activities a plans a kuchh nahi toh birds hai kuchh nahi toh hum vaha phe dek sakti hai ah bacho ko khailtai man although human activities this was the apps this was absent there yeh vaha phe nahi the the overwhelming silence can lead to a sense of isolation vaha phe sirf chuppi chuppi thi aur isse aap isolated feel karte hai and introspective again contemplation making it a mental challenge as well or is wajay se yeh kya karta hai mental challenge bhi deta hai so a long question can come and you have to answer that in this way only moving ahead with the next question next question how did the entartica amazed the writer when he uh when she first saw it okay kaisi antartica ko jab pehli baar dekha bada hum kehsakte ki jab pehli dhafya waha phe utrati antartica region mein tab unko kaisa feel hua tha so when the writer first saw antartica she was amazed by its she was amazed by its vastness and immense white landscape waha phe bhoat vast vast ta or subjagi kya tha white landscape it was an endless blue horizon the fact that it was isolated from the rest of the world it created an added sense of wonder and mystery about the continent so it was mysterious as well as uh and it created an added sense of wonder so mysterious and wonder yeh doonho cheez hai maha peh you can find it out now the next one is very important that is why is antartica the place to go if we want to study the earth's past present and future really very important question it is it uh it had been asked earlier as well or shati saat mein joe chapter hai uski starting ki joe lines hai us mein hi tishani doshi ne bola hai tishani doshi stated that ki agar aapko kahi jana hai study karna hai earth ka past present or future so you can go and study starting ki lines hi hai yaha peh so the antartica landmass that was an amalgam amalgamated southern supercontinent called godwana dates back to 650 million years dekhoh sare points maine joo samjha hai hoi repeat ho raha toh revision bhi ho raha hai aapka saath hi saath mein and it can help us understand better the formation of continents and mountains like himalayas as they are in the modern world okay as they are in the modern world uh it's ice codes hold over half million old uh carbon records that are vital to study the earth's past present and future so this was all from my side mein aapko pura pura detail mein bataya hai achse se samjha hai questions dekhoh jho summary mein le ke aai us mein se sare questions ke answer as it is bantai hai so is summary ko ah aap 2 se 3 ba repeat kar lijiye nahi laghe ga aapko hard jitna chapter hard lagta hai itna nahi hai ye chapter hard aapko as facts ko yaad rakhna hai okay so on this note i just wish you all the very best for your exams and definitely before moving ahead user just like this and share with everyone so that it can help everyone thank you and bye